सालों बाद रवीना टंडन का छलका दर्द, तेज बुखार में भी अक्षय ने किया मेरे साथ। बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता अक्षय कुमार पिछले लगभग तीन दशकों से इंडस्ट्री पर राज कर रहे हैं। एक्टर ने साल उन्नीस सौ इक्यानवे में सौगंध फिल्म से डेब्यू किया था। इस फिल्म के बाद से उनका करियर काफ़ी उतार चढ़ाव भरा, लेकिन साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई फिल्म मोहरा के बाद अक्षय रातों रात स्टार बन गए। इस फिल्म में अक्षय के साथ सुनील शेट्टी, नसीरुद्दीन शाह और राजा मुराद जैसे दिग्गज भी थे। इसके अलावा फिल्म में अक्षय के साथ रवीना टंडन मुख्य भूमिका में थी। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन दशमलव सात पाँच करोड़ था, हालांकि फिल्म ने बाईस दशमलव छह पाँच करोड़ की बम्पर कमाई की थी। फिल्म की सफलता के बाद अक्षय और रवीना का करियर ऊंचाइयां छूने लगा था।